हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टो चैनल स्मार्टेडर्स क्लब और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं इस चैनल के माद्यम से इस वीडियो के माद्यम से हम निफ्टी-50 और बैंक निफ्टी का डेली अनालेसिस करते हैं यह अनालेसिस करने के रहे हम यूज करते हैं टेकनिकल अनालेसिस का और साथ में रीड करते हैं ऑप्शन चैन को दोस्तों यह अनालेसिस करने के साथ में ही नेक्स टेडिंग सेशन में निफ्टी-50 और बैंक नि में जो भी लेवल्स पॉसिबल होते हैं, हम उन लेवल्स के बारे में डिसकस करते हैं, उसे नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स दे जब भी आप Nifty 50 या बैंक Nifty में कोई पोजेशन बनाएं, तो लेवल्स को ध्यान में रखते हुए अपने स्ट्राइजी को डिजाइन कर सके साथ में हम शेयर करते हैं हमारे इंटरे ट्रेट्स के बारे में भी, दोस्तो इस चैनल पर आपको टेक्निकल एनालिस और ट्रेडिंग टेक्निक से रिटेटरिस वीडियो रेगुलर मिलते रहेंगे, तो फ्रेंज हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोजात को 9 बजे या उसके पहले पहुच जाए, तो फ्रेंज अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप से रिक्वेस्ट करेंगे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लिजेगा ताकि आपको लेटेस अब्डे के उपर में नजर आ रहा है, Nifty 50 45 पॉइंट्स गिर के 11,633 पे क्लोजिंग दी है, बैंक निफ्टी ने 119 पॉइंट्स गिर के 30,187 पॉइंट्स में क्लोजिंग दी है, क्लोजिंग 30,187, 30,000 के नीचे भी हम गय थे, लेकिन उपर आके हमने क्लोजिंग दी ये एक अच्छ बात है, चार्ट पे कुछ अच्छा पैटर्न मंतिव में भी दिखा है, उसके आरे में भी बात करेंगे, बात कर लेते हैं, इंट्राडे स्विंग के बारे में, तो दोस्तों अगर हम बात करें Nifty 50 के, तो Nifty 50 स्टार्टे अरूं 11,661, mid low of 11,536, and high of 11,663, so कितने पॉइंट का मुममें देखने को मिलरा हमें हैas, अगर मुमंें पे ये अगर मुमें देखें तो लग बग लग साब देखें, आपको 130 kinetic के मिल certain kind के mmहिंट होती हैं, आप अगर अगर बैंकन इह दो बात करें को बात करें तो बैंक हमने चुटार्टी पनारे में शुरूआधी भी तो आपको 350-60 पॉंट के आसवास के आपको मोविंट दिखाती है 350-60 के बढिया क्या है आज निफ्टी-50 और बैंक निफ्टी के चार्ट के अंदर में कुछ बढिया पैटन बनते हुए दिखाए दोस्तों वो पैटन के बारे में बात करेंगे और बढ़ा इंपॉर्टेंट करेंगे पर उसके पहले बात करेंगे पर उसके पहले बात करेंगे कुछ टेट जो आज हमने दिन बर लिया तो यह सारे दिन बर नहीं लिये हुए हैं यह बिसिकली कुछ टेट जिसको मैं फॉलो करने ही कोशिश करता है उसके बारे में है जो ट्रेड हमने लिया है उसके ब में देखने को नहीं मिलेगा बट कल का वीडियो में जो हमने श्टडी किया था उस वीडियो के अंदर पर क्लेर कर दिख रहा था कि 30,000 के आसवास में प्रहा सपोर्ट मिलेगा एड दे सेम टाइम फाइड भी चालू थी 30,000 के आसवास में जो कॉल अंपूट राइटर की तरफ से सो वो देखके एक बार ऐसा लग रहा था कि हाँ आप एक का उंट्रा कॉल बनता है वह पर आपको प्रॉफिट मिलेगी सो मैंने मेरा जो टेलिगाम चैनल पर शेयर किया था आप से कि 30,000 का जो कॉल मैंने बेसिकले लिखा था एड दी मनी जो कॉल है उसे हम ले सकते हैं सो अगर आपने लिया रहेगा वो 30,000 का था था एड दी मनी कॉल अगर उसके अंदर में आपने ट्रेडिंग किया रहेगा तो वो उस समय मिल रहा था कितने में मिल रहा था लग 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 आपको मिल रहा होगा यह देखे मैं आपको दिखा देता हूं यह लग लग दस बज रहा था कि शाद मैं फसा तो नहीं हूँ, लेकिन अपर्शनी मिली निकलने की, जो मैंने basically trade लिया था, और मैंने इसे share भी किया था, इसके इसे share भी किया था, इसके आख पे टेलिगाम और शेयर भी किया था, तो 74 है, 71 रुपीस के अससर मैंनर से सेल किया हुआ है, तो उसके अंदर में मुझे प्रॉफिट वोगी है, लगभग इस लेबल के असपास की बात हो रही है, तो इस यहीं पर 75 के असपास गया था, तो यहां पर सेल करके मैं निकला, उसके अधनुस पर डाउन मुझे देखने को मिला है, तो बैंक निफ्टी के अंदर में प्रॉफिट वोग वा आज के दिन में, बैसिकली मैंने कल बोला था कि हम आवाइड करेंगे किसी भी तरह का उप्शन खरीदना, लेकिन जब ऐसा लग रहा था कि मुवमेंट फास्ट हो सकता तो उस ताइम पर डिफिनिटली लिया जा सकता है, तो हमें उप्शन कब नहीं खरीदना चाहिए, जब ऐसा लगे कि मार्केट साइडवेज हो सकता है, क्योंकि आपका जोसमे टाइम डीके होता है, उसके अन्दर में पूरा पैसा कहतम हो जाता है, बात करने ते कुछ रुछ इंडिया के वारे में बात करते हैं, क्यूमिन आंदिया की पर हमना फोकस है, क्यूमिन आंदिया उन्म कुछ दिन से देख रहे हैं और दूसरे ये stocks कौन से होते ही, ये stocks इसके अंदर में तरह मुभमेंट होने के chances होते हैं, इक दो तीन दिन बे, लेकिन इसके अंदर में हम कुमिन्स इंडिया को लगबग यहां से हमने हम बात कर रहे हैं, तो Cumens India के अंदर में आप देखे 518 के आर्सास में है, क्या साजेशन होना चाहिए, भाई होना चाहिए, सेल होना चाहिए, यहां पर फिलाल Cumens India अवाइड लिस्ट में जाना चाहिए, क्यों अवाइड लिस्ट में जाना चाहिए, क्योंकि अभी तक Cumens India काम कर रहा हुए, इन फैक, Cumens India एक रेंज फॉलो कर रहा था, पर अब देखेंगे Cumens India तो Cumens India अपने एक काम कर रहा है, यानि अगर मैं दूसरे रहं से बहुत तो एक सपोर्ट लाइड माफ़करे काम कर रहा है, यह सपोर्ट की वज़े से Cumens India एक बार हो सकता है, अगर मार्केट पर असम ले तो Cumens India आपको उपर के लेबल दिखा सकता है, आप को पर लेबल देखना है तो आपको कहा पे पर बाइय करना चीए, यह सभस्ता हो 5.25oser अगर मैरत बाइक करने का, इसमें हम काम कर सकता है, SBI के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, SBI के बारे में अल्री कल हमने बात किया था कि SBI जिस लेबल पर है, इस लेबल पर मैं comfortable नहीं हूँ, यहां से एक प्रिशन मिल सकता है देखने को, और भी के लिए SBI के अंदर में 6.25 रुपे के आज गिरावट है, अगर हम बात करें, RBL थोड़ा सा पॉजिटिव लग था कल के दिन में लेकिन RBL ने जो मार्केट गिरा है, उसी के हिसाब से RBL भी गिर रहा है, तो क्या मैं इसमें बुलिश हूँ बेरिश? मैं अभी भी इसके अंदर बुलिश हूँ, इसमें बुलिश के आज़न देखें, कल का कैंडल नहीं ऊपर तर तोड़ा है, नहीं नीचे कितार तोड़ा हूँ एतनए गिरते वे मार्केट में भी अरवियल ने सम्हल के काम किया हूँ, सम्हल के काम किया हूँ बेसिकली, सो चांसेज बनते हैं कि आपको यह उपर 380 के आसमास के लेबल दिखाया आर्बियल कुछ दिनों के अंदर में. बालकेशन इंडस्ट्री हमने बात किया था, बालकेशन इंडस्ट्री आपको 1157 तक के लेबल दिखा सकता है, टागेट अजीव है, और लड़ी हम आप पहुंच चुके हैं, यहां से एक बाइंग अपर दिख रही है हमें, अब अगर इस केंडल के उपर क्लोस करता है, तो हमें यहां से बाइ करने का मौका पुरा का पुराम मिलेगा पालकेशन इंडस्ट्री के अंदर में. BPCL भी जिस पोजिशन पे काम कर रहा है, यहां से कुछ बाइंग पोजिशन बनते वे दिख रही है, बाइंग पोजिशन हमें दो से सपोर्ट लेकी जा रहा है आज उपर BPCL, और BPCL 450 के आसवस में अच्छा मौका दे रहा था, फिलाल हम नीचे गए हुए लेकिन यह जो आज का पैटन बनते वे दिख रहा है, यह हैमर तो नहीं है, लेकिन नीचे की तरफ से यहां से आपक 50 तोड़ता है, तो इसे हम उपर की ताफ जाते हुए देख सकते हैं, इसके अंदर में बाइं का पोजिशन अपने कोशिश करूँगा, IGL, don't trust on this, I don't trust on IGL, so IGL की basically बात करें, तो IGL में small body अभी भी continue बन रही है, in fact आज इसमें मैंने short position बनाई थी, और मैंने अपने telegram चैन अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो double bottom मनाते हुए दिख रहा है आज के दिन में, तो यहां से bounce देखने को में मिला हुआ है, IGL में मैंने small profit लेके लेकिन profit booking किया हुआ है, LIC housing finance, यहां पर भी मैंने short position मनाय था, share किया था मैंने, मेरे telegram channel के उपर में, और LIC housing finance basically और कितना ग के बने तो बन सकते हैं, so यह हो गया LIC housing finance के बाद में, अधानी enterprises, Amar Raja, Cement and Chola Finance, थीनों के पर में मारा call bearish था, इसके पर हम bearish हो के चल रहे थे, पहले भी हमने बाद के आदा इसके पर में यह दिखें, एकदब मस्त candle बनी हुई है, 241-232, अगर फिलाल करहें में आप क्या करना चाहिए, इसके अंदर में, I feel एक बर सेल का मोगा फिर से बने का 222 या 220 के लेवल देखने को में मिल सकते हैं, अधानी enterprises के अंदर में, Amar Raja battery, रुखिए, थोड़ा सा, Amar Raja battery यहां पे dozy kind of battle दिखा रहा है, यहां से reversal possible है, Amar Raja battery के अंदर में, कल का candle देख रहा है, यह कल का candle अगर हमें समझ में आता है, बुलिश केंदल तो डेफिनेटल यहां पे buying opportunity बनाया रहा है, Amar Raja battery, चोला finance के अंदर में भी कुछ दिन पहले ही हमने बात कर लिया था कि गिरने वाला है, इनफेक्ट हम यहां से बात कर रहे हैं, चोला finance के अंदर में लग बग लग अग तोड़ने देते हैं, 310 तोड़ने देते हैं, 310 तोड़ने देते हैं, 310 तोड़ने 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 तोड़न कि बनाया था, आज पूर कर दें अलका कर दिया, रीजन भी आज एक मंत पुरा खतम हो गाए, वेबुरी का कॉंट्राक ऊच के दिन में हो गया है, सो अब कॉंट्राक चालो हो रहा है, और मार्च का चालो हो रहा है, तो मार्च के अंदर में वैसे भी वॉल्यूम देखने को मिलते हैं, फिलाल क्या हो सकता है, अभी जो जिस ताफ से इनोंने पोजिशन बनाई हुई है, यह थोड़ा देखेंगे कल के वी दिन में शाधिती पोजिशन ना बने मंदे से पोजिशन बननी चालू होवे, तो एक पोजिशन बनाई है, जो इंपोर्टन है मुझे देखने के लिए वह मैं यह देखना चाहता हूँ, जो मुझे देख सकता हूँ यहां पे, आज की जो ट्रेडिम होई है, देखें हम गिरे हैं, no doubt in that, हमने higher level से fall दिखाया है, लेकिन जब हम संभले हैं, तो हम बढ़ियां सं देखने को मिली होई है, और इस recovery के वैसे Nifty Fifty ने आपको जो candle आज बना के दिया है, वो है hammer candle, market गिरा है, hammer बना है, perfect candle है, यह दिखें, आपी भी hammer बना था तो आपको bullish train देखने को मिला था, perfect चीज है जहां पर 11,743 के अर्सवास में जाय जा सकता है, तो I am expecting कल के दिन में, ऐसा कोई success मिलते हुए नहीं नजर आ रहा है, लेकिन फिलहार के दाए में मंडी तक आपको 11,743 कलिया मंडी, दो दिन में आपको 11,743 का एक बन लेबल देखने को Nifty Fifty में जरूर मिलना चाहिए, बात कर लेते हैं, option chain की, option chain में कैसे काम हो रहा है, तो दुस्तों, अगर option chain तो हम बात कर रहे हैं, फिफ्ट मार्स की बात कर रहे हैं, Nifty की बात कर रहे है, option chain देख लेते हैं, highest open interest कहां बना हुआ है, Okay, so, कल का पहले, highest open interest की पहले बात करते हैं, 15,97,000, highest open interest call side में, second highest open interest आपको यहां मिलेगा, 17,70,000, this is first, second आपको 15,97,000 का मिल रहा है, 16,00,000 के close है, and third 13,27,000 का, so, highest open interest 12,000 पे दिख रहा है, यानि अभी भी यहां पर writing हो रही है, addition हो रहा है, आप देखेंगे, addition कहां कहा हो रहा है, वो भी देखना बहुत जरूरी बनता है, एक बाद यहां पर यहां पर भी tick कर लेते हैं, 11,700, second आपको मिल रहा है 11,800, and third आपक rate हो है, 6,45,000, 7,93,000, so, अच्छी writing देखने को मिलिया, मैं call side में, call में writing heavy हो रही है, फिलाल के time पे, इसके विसे market गिरता हुआ नजर आ रहा है, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन, आज का जो contract था खतम हो गया, February मंद खतम हो गया, अब दिखते हैं, highest open interest put side में की दर है, 12,09,000, 11,59,000, so, लगबग-लगब 50,000 का open interest का फरक है, कहां पे है, 11,500 and 11,600 की बीच में, यानि, आपको 11,600 से लेके 11,700 के अंदर में fight देखने को मिलने वाला है, no doubt in that, ये fight देखने को मिलने वाला है, और हमें chart पे देखे क्या दिखा रहा है, 11,743 के आस-पास का level हमें इसलना नहीं बना हुआ है, so, 11,000, ये जो range है, फस्ट आपकी जाएगी 11,600 से 11,700, second range जो आ रही हो 11,600 से लेके 11,800 की बीच में आ रही है, and जो बड़ी range आ रही हो, बड़ी range में trade हो सकता है, अच्छल possibility बनती है, उस बड़ी range में भी trade हो नहीं की, so, वो बड़ी range है आपकी 12,000 से 11,500 की बीच की, इसके अना हम अगर बात करना रहे कि Nifty के लेबल्स क्या हो सकते हैं, देखें, Nifty के लेबल्स के बारे में अगर बात करें, तो आपको याद हो कि लास्ट विक में भी हमने Nifty के लेबल्स निकाल लेते हैं, और जहां पर कुछ काम होता है, वो नजर आय मिलेगा 11,864, देखें, यह एक स्टडी के हिसाफ से हैं, सेकें जो है 12,095, और थर्ड रजिस्टेंस जो मिलेगा 12,326, यह हमें उपर आते हुए रजिस्टेंस मिलेगा, नीचे आते हुए हमें कहां पर सपोर्ट मिल सकता है, पहला सपोर्ट याद 11,402, सेकेंड मिलेगा 11 10,171, and 3rd, आपको सपोर्ट जो मिलेगा, वो मिलना चाहिए 10,940, यह आपको नीचे जाते हुए सपोर्ट मिलेगा, और यह उपर जाते हैं, आपको रजिस्टेंस मिल सकता है, निफ्टी के अंदर में, और रेंज यह अलड़ी हमने क्लियर कर लिये, 11,600-11,700 के बीच में, 10,000,000,000,000,000,000,000,000,000 , 11,800,000,000,000,000,000,000 पे बीच बड़ी नेजर ऐनीचे लिची ऑड़ी नाधार में, चले बात कर लेरे में, जुद्सकों बात मिले रेंची यह निची के बारे में, जो स्कुलर्ट बात करते हैं, आज सेम पैटरन में सेम चीज के आदर Потомोग कर अब ब वही सेम केंडल बैंक निफ्टी भी देखने को मिल रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि हमें फिलाल जो है नीचे की तरफ में अच्छी बाइंग भाइंग भाइंग दिख रही है, और वहां से बाइंग हो रहा है, कल का वीडियो अगर अपने ध्यान से देखा होगा, तो मैं तमनिल भी रखा होता है कि 30,000 पर अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, क्या हम 30,000 के नीचे आज गये थे? Yes, we went down, we went below 30,000 लेकिन वहां से बाइंग देखने को मिला हमने कोशिश की कुछ देतर 30,000 के नीचे हमने निकाला लेकिर उसका ने जब 30,900 नहीं तोड़ा है, because we went, I feel 30,914 के आसपास में गये थे, 918 के आसपास में, जब हम उसके नीचे नहीं जा पहा है, एक second attempt भी हुआ था, जब हम उसके नीचे के नीचे को मिलेगा कि हम नीचे गये थे, 30,920 के आसपास गये थे, एक second attempt भी हुआ जो 30,954 पे लेकिन फिर वहां से support line पे काम होना चालोगा, और वहां से हमने उपर के तरफ growth दिखाया हुआ है, यानि आपको नीचे से buying मिला हुआ है, तो यह पूरा एक candidate बनता है कि आपको एक बार उपर के label देखने को मिले और आप यहां से 30,492 यानि 30,500 के आसपास में label दिखाए, यह पूरा का पूरा कल के दिन में महौल बनता हुआ दिख रहा है, option chain पर एक बाई से confirm करने कि कोशिश करेंगे, option chain भी confirm कर देए, यह सेम बात तो अच्छा होगा, so let's talk about 5th March के हम बात कर रहे है, bankruptcy के बात कर रहे है, bankruptcy के बात कर रहे है, bankruptcy के 5th March, okay, let's talk about this, highest open interest, 386,000, this is what the open interest, 386,000 का highest open interest का है, 30,500 के बात के हुई है, 363, second highest open interest, it is on 31,000, and the third highest open interest, आप देखे, 173,000 का है, so यह है 31,500 के, अगर मैं call side की बात कर रहो, highest open interest आपको मिल रहा थी, 35,000 का, 30,000 का नजदीक में 30,000, यानि आज यहां भी काम हुआ है, and 255,000 का, आपको मिल रहा 29,500 पे, so हर एक 500 points के उपर में, आपको एक stand देखने को मिलता है, basically bank nifty के अंदर में, so अब range क्या निकल के आ रही है, range पहली छोडी range है, 30,000 से 30,500 की, and addition देखे, आप आप 1,11,000 की addition हो रही है, 70,000 writing, 61,000 writing, 2,18,000 writing, क्या इस side में भी आपको देखने को मिल रही है, even we can see 1,52,000, 1,11,000, यह writing यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है, so आपको 30,200 पर भी एक अच्छा resistance मिलेगा, no doubt in that, 30,200 पर एक resistance है, but chances हैं कि हम उपर की तरफ फिलार्गनाइम पर जाएं, so एक छोड़ा resistance 30,000, 30,500, उससे बड़ा resistance वो निकल के आ रहा है, 29,500 से 31,000, और उससे बहुत ही कुछ positive हो गए, तो आम उसके उपर भी 31,500 तक जा सकते इस week के अंदर में, एक दो दिन के अंदर का लेबल मुझे यही समझ में आ रहा है, 30,000, 31,500, या तो 30,000 से एक बार हम 31,000 के तरफ पढ़ेंगे, के अंदर में फिलाल यही समझ में आ रहा है, दोनों बैंक Nifty & Nifty के अंदर में हमें के चैंडल देखने को मिल रही है, वो हैमर कैंडल है, बुलिश कैंडल है, गिनने के बाद में अकर हैमर कैंडल बने तो उसे बुलिश भी मान जाकता है, इसके लिए मैं एक्सपेक्ट करना हूँ कल के दिल में मार्केट उपर की तरफ जा सकता है। तो दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही करते हैं, इसके लिए पुछ स्टॉक्स भी जिसके स्टॉक्स के बारे में बात करना एक्षली जरूरी है, जो मेरे ध्यान से उतर गया। Okay, so SEL Tech निकाला हुआ है, SEL Tech के अंदर में आप देखे एक गिरावट देखने को मिल रही है, तोड़ा से रुकना हमें कल का अगर यह लो तोड़ता है, तो इसके अंदर में गिरावट देखने को मैं मिल सकती है, और जो आपको 560 के लेवल दिखा सकते हैं, इंटरे कल के लिएम लेग कर सकते हैं इसके अंदर में, M&M Finance गिरावट continue है, कैंडल भी जो बन रही है अभी और गिरेगा, और अगर आपको यह 550 के नीचे मिलता है, तो एक बार इसे आप बेच के जा सकते हैं, और अगर बेचना है तो लेवल ले लिए, 338 के आसवास का आपको एक बार यहां पर लेवल देखने को मिल सकता है, M&M Finance के अंदर में, तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, अगर आपने वीडियो को देखा है, अगर आपने वारा टेलिग्रम चैनल जॉइन नहीं किया है, आप टेलिग्रम चैनल भी जॉइन कर सकते हैं, फ्री ओफ कॉस्त है, आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आइस थाइंक यूवल मुच पर वाचिंग इस वीडियो, गुटनाइट